अदियाय अठती, साद एक स्वाद, सुन है नसीता परे, कुरान दी दो पर इनकारीता कमंड विच अते, कुरान दी, विरोधता विच फसे होए हन तिन इहना काफिरां तो पहला वी असी किन्या ही उमता, कौमा नू अजाब राही, हलाक कर चुके हां जदो अजाब आ गया तो उना ने, मदद लई, सानू ही सद्या, जद के ओ समा, अजाब तो छुटकारेदा नहीं सी चार अते ओना लोकानू इस गल उत्ते रुरानी सी के एक डराउन वाला आप ओना विचो ही आ गया ते काफिराखन लगे के इता एक जादूगर है अते वड़ा चुटा है पंज की इसने सारे इश्टान नू इक ही इश्ट बना दितता है एता बहुत ही अजीब गल है चे अते मक्के देत सरदार एक कहिंदे होए मुहम्मद ससा दी सबा विचो उठ तुरे के चलो अते अपने इश्टान दी इबादतते ही डटे रहो बेशक ए गल किसे निजीव देशनू लेके आखी जा रही है साथ असीता एक गल पहलिया कौमा तो भी नहीं सुनी एता केवल कड़ी होई एक गल है अठ की सड़े विच्चो इसे तेही जिकर कुरान उत्रिया है असल विच ए लोक मेरे जिकर कुरान उत्ते शक कर रहे हन क्यों जो अजे ओना ने मेरे अजाबदा सुआद नहीं चख्या नो हे नभी की इहना काफिरा कोल तेरे उस रब दिया रहिमतां दे खजाने हन जहडा के वड़ा जोरावरते सखी दाता है एक सिफर जांकी ए अकाशते तर्तियते ओना दे विचकार हर एक चीज दे मालिक हन जे इंज है ता इहनानू चाहीदा है के वहीनू रोकर लेई रस्या राही अकाशते चण जान एक एक एता दो वड़े वड़े हारे होई जथ्यां विच्चो एक निक का जेहा जथ्या है जेहडा मात खावेगा एक दो इहना तो पहला नूह ते आद्दी कौम ते मेखा वाले फिरॉन ने पैगंब्रानू चुठलाया सी एक तिन अते समूद अते लूद दी कौम ने अते एका वाले ने भी हाक नूँ चुठलाया सी ए सब वड़े वड़े शक्तिशाली जथे सन एक चार एहना विच्चो हरेक ने पैगंब्रानू चुठलाया सो उन उत्ते मेरे अजाब्दा फैसला लागू हो गया एक पांजे काफिर लोक वी केवल एक डराउन वाली चीक दी उडीक कर रहे हन जिस विच कोई देरी नहीं एक छेओ इनकारी मखौल विच आख दे हन कि है साध्या रब्बा सानू साधी सजादा हिस्सा हिसाब वाले दिन पाव क्यामत तो पहला छेती ही दे दे एक सत्थ हे नबी तुसी इहना काफिरा दिया गल्ला उत्ते जोई कहे रहे हन तीरज तो कम लो अते साधे बंदे दाउदनू याद करो जो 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 जोरावर शक्तिशाली अते हरेक मामले विच रब वल परतन वाला सी एक आठ असी पहाडान नू उस दे अदीन कर छड्या सी अते ओ उस दे नाल संज सवेरे अलाह दी तस्बीर पाकी ब्यान करया कर दे सन एक नो अते पंचीवी तस्बीर करन लई इक अठे हो आउंदे अते ओ सारे उस दाउद दे आग्या कारी सन दो सिफर अते असी उस दी हकूमत नू मजबूत कर दित्ता अते उसनू हिकमत दानाई, सूज, बूज, बख्शी अते फैसला कुन गल आखन दी योगतावी दित्ती सी दो एक हे मुहम्मद की तो हानू चग्डन वाल्यां दी खबर है जदो कंद टप के दाउद दे कमरे विच आ गये सन दो दो जदो ओ दाउद दे कोल पहुंचेता ओ, दाउद ओना तो डर गया ता ओना आउन वाल्यां ने आख्या के तुसी साथोन डरो ना असी दोवे एक दूजे नाल चगड़ पए हां, असी एक दूजे नाल वदी की कीती है, सो तुसी साड़े विचाले हक अनुसार फैसला कर देो अते बेन साफी ना होवे अते इनसाफ वल ही साड़ी अगवाई दो तिन, एक बोलिया कि ए मेरा परा है इस दे कोले नढहिन वेन दूबिया हन, जदो कि मेरे कोल एक ही दूबी है, ए आखदा है कि ओ एक दूबी भी मेरे हवाले कर दे अते गल्ली बाती मैनू दबा लेंदा है दो चार दाउद ने बिना दूजे तेर दी गल सुने अते बिना किसे गवाही तो फैसला फरमाया कि तेरी एक दूबी नू अपनिया दूबिया नाल जोड़न दी गल करके बेशक इसने तेरे नालवदी की किती है आम करके साजीदार एक दूजे नाल तक का करदे हन छुट ओना तो जहडे रब ते इमान रखदे हन अते पले कम करदे हन अजेहे लोकी ता बहुत ही थोड़े हन दाउद समझ गया कि असी इस फैसले राही उसनू अजमाया है फेर ता उस दाउद ने अपने रब तो बख्षिश दी दूआ मंगी अते रुकूविच चोक गया ते रब वल परताया दो पंज असी रब ने उस दी इपोल बखश दित्ती बेशक कूसली साड़े कोल निकटवर्ती स्थान ते सोहना टिकाना पाव जन्नत है दो छे असी के हाके है दाउद असी तुहानू तर्ती ते खलीफा रब्भी हाकम बनाया है सो तू लोक का विचकार इंसाफ अनुसार फैसले कर ते अपनी इच्छा दे पिछे ना लग्र एक मन दी इच्छा तेनू अल्लाह दे रस्ते तो हटा देवेगी जहडे लोक अल्लाह दी राह तो पटक जन्देहन उना लई करड़ा अजाब है इसलिए कि उना ने हिसाब होन वाले दिन क्यामत नू पुला दिता है दो सत असी अकाश ते तर्तीनू अते जो इहन दे विचाले है वेरत नहीं साजया एता विचार उना लोकांदा है जहडे रब्दा इंकार करदे हन अते जहडे इंकारी हन उना लेई नरक दी अग राही बरबादी है दो अटकी असी इमान लियाउन वाले ते पले कम करन वाले नू उना लोकांदे बराबर कर देंगे जहडे तर्ती ते विगाल पाउन वाले हन जह असी मुत्कीन बुराईयां तो बचन वाले आ नाल बदकारा वरगा सलूक करांगे दो नौ एक कुरान बरकतावाली किताब है जिसनू असी तोहडेवल है मुहम्मद इसलिए उतारी है ता जो लोकी इस दियां आयतां आदेशां ते सोच विचार करन ते अकल वाले इस तो नसीहत ग्रेंड करन तिन सिफर असी दाउदनू सुलेमान जेहा पुत्तर बक्षया जेहणा बहुत ही नेक बंदा सी अतेओ बहुलता नाल रब वल परतन वाला सी तिन एक जदो शाम विले उस सुलेमान दे अग्ये तेज पजण वाले असील कोडे हाजर कीते गए जिस कारन नमाज दा समा बीद गया तिन दो याद आउन ते उसने आख्या कि मैंने अपने रब दी याद नू इस माल कोड़्यान दी मुबबत ते पहल दित्ती इत्थों तक के सूरज अक्खा तो ओले हो गया तिन तिन सुलेमान ने हुकम दित्ता के इहना कोड़्यान नू मेरे कोल लियाओ फेर उन दिया पिनिया ते गर्दना ते हाथ फेरन लगगा पाव वड़न लग प्या तिन चार निरसंदेह असी सुलेमान नू अजमाया ते असी उस दी कुर्सी उत्ते इक बेजान तर रख दित्ता फेर उस सुलेमान ने रब वल त्यान दित्ता तिन पांज उसने कहा के हे मेरे रब मैंनू बखश दे अते मैंनू उ पात्षाही बखश जहडी मेरे पिछो किसे नू ना फबे बेशक तू ही सब तो वड़ा दाता है तिन छे फेर असी हवानू उस दे अदीन कर दित्ता ओ हवा उस दे हुकम अनुसार जिद्दरू चाहुंदा सी नर्मी नाल वगदी सी तिन सत शैतान जिन्न नू वी जहडे पवन उसार दे सी अते समुंदरा विच गोते लगाउंदे सी उस दे अदीन कर छड़े सन तिन आठ्ठते होर जिन्न जहडे संगला नाल जकडे होए सन्न ओ वी अदीन सी तिन नो है सुलैमान ए है साड़े वलो बक्षिश सो हुन तू पावे किसे ते अहिसान कर जा ना कर इस दी कोई पुछ गिच नहीं चार सिफर बेशाक कुसलई साड़े कोल निकटवर्ती अते वधी अटिकाना है चार इक अते हे मुहम्मद रता साड़े बंदे अयूग दीवी चर्चा करो जदो उसने अपने रबनू अरदास कीती सी कि मैनू शैतान ने दुख ते बीमारी दे अजाब विच पास उट्या है चार दो असा किहा के अपना पैर तरती ते दब के मार के पाणी कड़ो ए ठंडा पाणी इशनान लईते पीन लई है चार तिन असी उस अयूग नू उस दा पूरा परिवार्दे दित्ता सगो अपने वल्लो मेहर वजो उनने ही होर बखश दित्ते इहना गल्ला विच अकल वालिया ले नसी ताहन चार चार असी आदेश दित्ता के अपने हाथ विच सो तीलिय दाईक मुठ्था पाव चाड़ू फाण अते अपनी कसमनू पूरा करन लई उस दे नाल अपनी पत्नीनू मार अपनी कसमनू ना तोड दश्मलविक सची गल्ता हो है के असी उस अयूग नू सबर करन वाला प चार पंज सडे बंदे इब्राहीम इस हाग ते याकूब दीवी चर्चा करो जिहने कारजशक्ती रखन वाले सूजवान लोक सन। चार छे असी उनननू एक विशेश गुण पर लोक दी याद कारन चोन लियासी। चार सत्तो सारे साडे लई, रब लई चोनवे नेक लोका विच्छो सन। चार आठ इसमाईल, अल, यासा आते जुल, किफल दीवी चर्चा करो ए सारे नेक लोका विच्छो सन। चार नौए कुरान एक नसीहत है अते सच जान कि मुत्कीन बुराईयां तो बचन वालियां लई बहुत ही वदिया था सवरग है। पांज सिफर सदीवी रहन वाले बाग हन जिना दे बुहे ओना नेक लोका लई खुले होनगे। पांज एक जित्थे ओ बड़े आराम नाल टासने लाही बैठे होनगे अते तरा तरा दे फलादियां ते पीन वालियां चीजां दिया फर्माइशान करंगे। पांज दो ओनदे कोल नजरानू नीविया रखन वालियां ते हान परवान दियां पत्नियां होन गियां। पांज तिन आख्या जावेगा कि ए है ओ वादा जिहडा तो हडे नेक लोका नाल हिसाब वाले दिन ले कीता जानदा सी। पांज चार बेशक ए रिजक साडेवलो विशेश बक्षिश है जिहडा कदेवी मुखेगा नहीं। पांज पांज एता है नेक लोका दा बदला परंतु बागियान लई बहुत ही पैडा टिकाना है। पांज चे पाव नरक है जिस विचो इनकारी जानगे ओ बहुत ही पैडा निवास्त सथान है। पांज सा ते खौलदा होया पाणी ते पीप है होनो इस दा स्वाद्चकन। पांज आठे से प्रकार दिया होर कई तरह दिया दूजिया सजामावी होन गिया। पांज नो के हा जावेगा ये तोहाडे पैरोकारांदा जत्था है जहडा तोहाडे नाल नरक विच कुस्दा जारेहा है। इहना लई कोई खुशी जा कोई खुल नहीं होवेगी सगो इता नरक दी अग विच जानवाले हन। चे सिफरो सरक्षी करनवाले आखंगे के सगो तुसी ही इस योग हो के तोहाडे लई कोई खुशी जा कोई खुल नहीं पाव कोई आओ पगत नहीं। तुसी ही इस नरक नूँ साड़े सामने लियाये हो ए बहुत ही पैड़ा निवास्त सथान है। 6. ओ आखंगे के हे साड़े रब्बा जहडावी कोई साड़े सामने ये अंत लियाया है उसली नरक दी सजा अजाब दूनी कर दे। 6. दो नरकी आखंगे की गल है के आज सानू ओ लोकी विखाई नहीं दिन दे जिननू असी पैड़्यान विच गिन दे सां। 6. तिन की असी एवे ही संसार विच ओना दा मखाल कर दे सी जा साड़ियां खाही ओना तो फिर गईया हन। 6. चार एगल सची है कि नरकियां विच आपसी चगड़ा जरूर होवेगा। 6. पंज हे मुहम्मद तुसी कहिद्यो की मैता केवल चितावनी देन वाला हां आते छुट अल्ला जोरावर तो होर कोई पुजण हार नहीं। 6. छे जहड़ा के अकाशा ते तर्ती दा आते जो कुझ भी उना दे विचाले है उना सब दा मालिक है। ओ जोरावर ते बखशन हार है। 6. सत्थ हे नभी तुसी आक द्यो के एक वड़ी खबर है। 6. जिसनू सुनके तुसी मुँ फेरन वाले हो। 6. छे नो हे नभी उनानू आक द्यो के मैनू सब तो उच्चे दरबार वाले फृष्टेयां दा कुझ भी घ्यान नहीं जदो ओ, मनुखी सिर्जन ते रबनाल चगण रहे सी। 7. सिफर मेरे वलता केवल वही कल्ली जान दी है अते मैं ता सपष्ट रूप विच नरक दी अग तो खबरदार करन वाला हां। 7. याद करो, जदो तो हड़े पालन हार ने फृष्टेयां नू केहा कि मैं मिटी तो एक मनुख नू पैदा करन वाला हां। 7. दो जदो मैं इस मनुख नू ठीक ठाक कर लवा अते उस विच अपनी रूप आ दे माता तुसी सारे उस दे अग्गे सिजदे विच डिग पैणा। 7. तिन इस आदेश अनुसार सारे फृष्टेयां ने इकठा होके सिजदा कीता। 7. चार छुट इबलीस तो उसने कमंड कीता इन जो इनकारियां विच्चो हो गया। 7. पांज पुछेया के हे इबलीस तैनु कहणी गालने इस मनुक नुसिजदा करन तो रोक्या जिसनु मैंने अपने हत्थी साजया है। की तो कमंडी हो गया जा तेरा दर्जा ओना फृष्टेया नालो उच्चा है। 1. साथ छेय। उस इबलीस ने उत्तर दिता कि मैं इस आदम तो चंगा हां, तुसा मैंनु अग तो पैदा कीता है जाद के इस मनुक नु मिटी तो बनाया है। 7. साथ अलाह वलो हुकम होया कि तू एथो निकल जातू ता मर्दूद तिकार्या होया है। 7. आठते क्यमा तक लई तेरे उत्ते मेरी फिटकार है। 7. नो इबलीस पाव शैतान ने आख्या के है मेरे रब्बा। ता फेर मैंनु उस दिन तक दी मोहलत दे, जदो लोक मुल कबरां चो उठाए जानगे। 8. सिफर फर्माया के बेशक तू भी मोहलत दित्ती जानवाले लोका विच्चो हो गया। 8. उस दिन तक मोहलत है जिसदा समा मेरे वलो मिथ्या होया है। 8. दो शैतान ने कहा कि मैंनू तेरी इज़त दी कसम। मैं ओना सब मनुखां, नू रब दे रस्त्यों लाजमी कुराहे पावांगा। 8. तिन छुट ओना तो जहडे ओना विच्चो तेरे चोल नवेते पसंद दे बंदे हन। 8. चार फर्माया कि सची गलतां हो है अते मैं सच ही कहा करदा हां। 8. पंज कि मैं तेरे अते तेरा कैना मननन वाल्यानाल नरकनू जरूर पर देवांगान। 8. छे, हे नबी, आक देओ कि मैं तो हाथों, रब्बी सुनेहा पचाउनदा, कोई बदला नहीं मंगदा ते नाहीं मैं कोई बनावती कम करन वाल्यां विच्चो हां। 8. साते कुरान, ता सारे जहाना ली एक नसीहत है। 8. आठखते तुसी इसदी सचाईनू कुझ देर मगरों, पाव क्यामत विले जरूर ही, जान लवोगे।